क्लास 11 सरल आवर्थ गती तो यह मैं यहाँ पर लेकर चलता हूँ सरल आवर्थ गती में उर्जा देखें सरल आवर्थ गती में उर्जा हम यहाँ पर लेकर चलें तो मैंने आपको यह बताए था कि यह प्रिंड कोई भी बॉड़ी है यह सर्कुलर पार्थ में मूव कर रही है अपनी मार्ग दिस्टिटी एक्सो एक्स डैस वाई ओ वाई डैस पर यहाँ पर मूव करती है यह एंगल थीटा यह एम यह जिट्टा हो गया उमेगा टी यह हो गया उमेगा टी ठीक है तो यहाँ पर जब कान यहाँ पर मूव करता है तो अपनी मार्ग दिस्टिटी से विस्तापित होता है और मार्ग दिस्टिटी से विस्तापित होने के कारण इसमें दो प्रकार की उर्जा होती है नमबर एक आजाती है गर्तिज उर्जा ठीक है इसका हम बोलते है काइनेटिक एनर्जी ठीक है जब पिंड सरलावर्त गती करता है तो इसकी पहली उर्जा जो निकलती है वो गति जूर्जा कहलाती है इस गति जूर्जा के लिए आपको मालूम है कि पिंड यहां पर सरलावर्त गती में गती कर रहा है तो विद्यार्टिव आप लोगों को मालम है कि गति दूर्जा जो V होती है वो आजाता है ओमेगा अंडरूड A स्क्यार माइनस Y स्क्यार इसलिए मैं यहाँ पर ऐसा लेके चलता हूँ कि अगर यह जो बॉड़ी है यह सरल अवर्त गति कर रही है और इसका दरमान M है तो इसकी गति जोर्जा या काइनेटिक एनर्जी बराबर हाफ M V स्क्यार हम इसको क्या लेक सकते हों काइनेटिक एनर्जी इक्वल टू हाफ M V स्क्यार यह हो गया हाफ M V इक्वल टू कितना हो गया ओमेगा अंडारूड A स्क्यार माइनस Y स्क्यार फोल स्क्यार तो गति जोर्जा कितने के एक्वल हो गई हाफ M ओमेगा स्क्यार A स्क्यार माइनस Y स्क्यार तो यह इसकी गतिज उर्जा कहलाती है इसको मैं समी का नंबर एक दे लेता हूँ ठीक है अब मार लिजे पिंड अपनी मार्द इस्तिती से विस्तापित होता है तो इसमें इस्तितिज उर्जा भी होती है तो सैकिंड मेरे पास क्या जाएगी इस्तितिज उर्जा तो मैं इसको ऐसा ले लेता हूँ माना इसको हम यूसे शो करते हैं माना बडी द्रिविमान एम को अपनी माद्ध इस्तिती से माद्ध इस्तिती से थोड़ा सा विस्तापित किया जाता है विस्तापित क्या जाता है तो माद्ध इस्तिती थोड़ा विस्तापित अपन डीवाई ने लें डीवाई किया जाता है तो किया गया सूख्श्मु कारे किया गया सूख्श्मु कारे में कितना मांग लगता हूँ डीडबलू हो गया अब बल एफ लगा रहा हूँ कार बराबर क्या होता है बल गुलित विस्तापन तो एफ इंटू डीएक्स बल बराबर मात्रा गुलित तरण ये वाई लेके चल रहा हूँ इसको मैं वाई कर देता हूँ मात्रा गुलित तरण डीवाई के हो गया डीडबलू आपको मैंने उन्त बताये था चूंकी तरण एफ बराबर माइनस ओमेगा इसक्यार वाई इसलिए मैं इसको ऐसा भी लिख सकता हूँ ये जो तरण आएगा ये एफ एक्वाई टू ओमेगा इसक्यार वाई मैं यहाँ पर ये साइन को छोड़ दू तो क्या हुआ कार डीडबलू एक्वाई टू एम ओमेगा इसक्यार वाई इसलिए कुल कारे कुल कारे क्या होगा इसका इंट्रिगेशन कर दीजे डीडबलू जीरो टू डबलू इंट्रिगेशन जीरो टू वाई मोमेगा इसक्यार य दीबाई ठीक दीडबलू का इंट्रिगेशन डबलू के बराबर हो गया तो हो गया डबलू रॉम जीरो टू डबलू खाए ओमेगा इसक्यार इंट्रिगेशन य मेरे पास ये वाई है तो य कित्ते के य डी य मालनो इन्ट्रिगेशन जीरो टू य कुल के लिए कर दू ये क्या हुआ कार है एम सक्यार य का इंट्रिगेशन कितना आता है यस्क्यार y2 0 to y value रख दीचे w equal to 1 by 2 m omega square y रखोगे y square minus 0 तो मेरे पास w equal to कितना आ गया half m omega square y square और यह जो आ रहा है यही कार उर्जा के रूप में 31 होगा तो में ले लेते हैं यही कार 33 उर्जा के रूप में 33 उर्जा के रूप में 31 हो जाता है 31 हो जाता है ठीके तो इस्तिति उर्जा को मैं u से शो करूँ यू बराबर कितना जाएगा जो अभी मैंने निकाला यह कार half m omega square y square तो यह मेरे पास सिस्तिति उर्जा के रूप में आएगा half m omega square y square जागया समीकरान number 2 ठीके इसलिए अगर मैं कुल उर्जा निकालू तो कुल उर्जा e तो e बराबर मेरे पास कितना जाएगा equal to kinetic energy जति उर्जा plus potential energy इस तिति उर्जा जाएगी ठीक है energy ठीक तो e equal to kinetic energy कितनी है half m omega square a square minus y square और potential energy कितनी है half m omega square y square के मांगे बराबर अगर आप इसको यहाँ multiply कर दीजे इसको यहाँ करिए तो यह दोनों टम कैसे हो जाएगी cancel हो जाएगी तो e बराबर किता जाएगा half m omega square a square के बराबर जाएगा ठीक है अर्थात कुल उर्जा कुल उर्जा अचर होती है अचर या सन्रक्षित रहती है ठीक है तो यह हम इतना यहाँ पर लेकर चलूँआ है अर्भागाल झाल यह मैं पराबर भ्राबर शट्सले के बराबर lव्चा तो यहाँ है